अगर कोई आदमी पुलिस स्टेशन में किसी वैपन के साथ आए यानि उसके पास कोई चाकू हो या कोई गन हो या कोई ऐसा वैपन हो जिससे किसी का मडर किया जा सकता है और वो पुलिस स्टेशन में आकर के ये कनफेशन करें कि मैंने कल्लू परधान का मडर किया है तो पु अगर कोई भी आदमी पुलिस स्टेशन में किसी वैपन के साथ या बिना वैपन के आकर किसी क्राइम का कनफेशन करता है कि मैंने ये मर्डर किया है या मैंने चोरी की है या इस तरह से किसी भी क्राइम का वो कनफेशन करता है तो पुलिस क्या करेगी देखिए यहाँ पर दो चीजे हैं पहली तो हमारी सोच है हम आम लोग क्या सोचते हैं हम तो यही सोचेंगे कि वो आदमी आया है उसने खुद confession किया है evidence भी दे रहा है तो उसको court में लिजा करके सजा दे दिनी चाहिए लेकिन हमारा law कहता है कि चाहे 100 criminals बच जाएं लेकिन ए अगर इस crime के बारे में उसे किसी और से यह information मिलती तो पुलिस सबसे पहले उस weapon को जबत करेगी as an evidence जो उसके पास है और उसके बाद उस आदमी को ले जाया जाएगा मौकाई वारदात पर जहां पर वो वारदात हुई है और पुलिस वहाँ जाकर के बिल्कुल वैसे ही investigation कर लोग उसे पुछताच करेगी जो evidences हैं उनको जमा करेगी उसने कल्लू परधान का murder क्यों किया है इसका reason देखेगी क्योंकि हो सकता है कि उसने confession इसलिए किया हो कि उसके family वालों को किसी को किटनैप कर लिया हो किसी ने और उसे कहा हो कि पुलिस इस्टेशन में जाकर के ले और मेरा जो क्राइम है अपने सर पर ले और मैं तुझे इतने पैसे दे दूँगा यह फिर हो सकता है कि कल्लू परधान का murder किसी ऐसे आदमी ने किया हो जिससे वो बहुत सादा प्यार करता हो और इसलिए उसको बचाने के लिए confession कर रहा है पुलिस इस्टेशन में आकर और उसके बाद investigation करेगी investigation पूरी होने के बाद पुलिस कोट में चार्शीट फाइल कर देगी और उसके बाद trial शुरू होगा पुलिस ने कोट में जो चार्शीट फाइल की है और जो witnesses जो भी उसने evidences पेश किये हैं अगर वो उस आदमी की story को support करते हैं यानि जो उसने कहा ह कि मैंने करलू परदान का murder किया है अगर वो evidences और witnesses उसको support करते हैं तब ही उसके उपर murder का charge लगा जाएगा लेकिन कोट में जो भी evidences जो भी witnesses पेश किये गए हैं अगर वो उसकी story को support नहीं करते हैं कि इसने murder किया है तो फिर उसके उपर murder का charge फ्रेम नहीं किया जाएगा ब अगर कोई भी शक्स पुलीस station में आ करके confession करता है कि उसने कोई crime किया है तो पुलीस क्या करेगी अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको like करिए अपने friends के साथ share करिए और अगर आपके मन में कोई question है तो आप नीचे comment करके हमें बता सकते हैं और अगर आपको इस type क वीडियो अच्छी लगती है जिसमें question और इसका answer होता है तो आप हमें बता सकते हैं इस तरह की वीडियो भी हम ज्यादा से ज्यादा लाने की कोशिश करेंगे